कौन किसको टोपी देता, कौन किसको धोखा देता, हम्म कौन चोर कौन है साधु, <laughs> कौन है सच्चा कौन है झूठा। बोलेगा Gopal Bhar, आएगा Gopal Bhar, देखिए Gopal Bhar, ये है Gopal Bhar. थोड़ा खट्टा थोड़ा मीठा, सच्ची बातें कहानी में लिपटा, खुशियों की सौगात लेकर हंसी का तोहफा। बोलेगा Gopal Bhar, आएगा Gopal Bhar, देखिए Gopal Bhar, ये है Gopal Bhar. ऐसा चरित्र बड़ा ही विचित्र, ठुमक ठुमक कर कर देखो नृत्य, ऐसा चरित्र। कानों से सुनो जरा, छुप छाप सोचो जरा, आंखों से देखो जरा। <laughs> बोलेगा Gopal Bhar, आएगा Gopal Bhar, देखिए Gopal Bhar, ये है Gopal Bhar. बोलेगा Gopal Bhar, आएगा Gopal Bhar, देखिए Gopal Bhar, ये है Gopal Bhar.
इतना देर क्यों हो रहा है? गोपाल का तबीयत खराब हो गया क्या? कोई तबीयत खराब नहीं है, रोज का वही नाटक है। हम्म, इसका मतलब गोपाल रोज ही नाटक करता है। हम्म, आज आने दो उसे, उसका खबर लेता हूँ। हम्म, प्रणाम महाराज। इतना देर क्यों हुआ? क्या बताएं महाराज। क्या गोपाल, बहाना ढूंढ रहे हो क्या? <laughs> सुनो गोपाल, तुम दो ऐसे जंतुओं को मेरे सामने लाकर पेश करो जिसमें से एक होगा आभारी और दूसरा होगा अआभारी, समझे? आभारी और अभारी महाराज, ऐसा जंतु मैं कहाँ पाऊंगा जो आपके सामने लाकर पेश करूं? कहाँ पाओगे कहाँ नहीं पाओगे ये मैं कैसे बता सकता हूँ गोपाल। मैं तुम्हें एक दिन का समय देता हूँ गोपाल, आभारी और अआभारी जंतु मेरे राज दरबार में लाकर पेश करो, और कैसे पेश करोगे ये तुम जानो। अगर तुम जंतुओं को पेश न कर सके तो नहीं लाओगे तो तुम्हें काल कोठरी में डाल दिया जाएगा। और क्या। हम्म। <laughs> कोशिश करके देखता हूँ महाराज।
ये क्या जी, ऐसा जंतु कहाँ मिलेगा? क्या हुआ पिताजी, आप चुपचाप बैठे हैं? आपके दामाद जी आए हैं, उनसे बातचीत, उनका सेवा सत्कार नहीं कीजिएगा? देखिएगा, जब दामाद घर जाएंगे तो आप लोगों का शिकायत करेंगे।
नहीं करेगा, दामाद का जात ही ऐसा है। मतलब अभारी, जितना भी आदर सत्कार करो, खिलाओ पिलाओ, एक भूल होने से ही बस उनका काम ही है शिकायत शुरू, और क्या। हम्म
क्या बोले हैं, दामाद जात आभारी रहता है? हाँ, राजा के कहने के अनुसार आपको एक जंतु मिल गया, बस बच गया दूसरा जंतु, वो भी।
वो भी कल सुबह तक मिल ही जाएगा। अभी थोड़ा खुली हवा में टहल आता हूँ, दिमाग भी ठंडा हो जाएगा और दूसरा जंतु भी ढूंढने में आसानी होगा। आज अभी भी गोपाल नहीं आया है, लग रहा है डर गया है। प्रणाम महाराज। कौन बोला कि मैं डर के भाग गया? यह देखिए, मैं तो उपस्थित हूँ महाराज। मैंने दो जंतुओं को बोला था लाने के लिए, वो कहाँ है? हाँ महाराज, वो बाहर इंतजार कर रहे हैं। आज्ञा हो तो मैं अंदर लाऊं? वाह, जल्दी लेकर आओ। ये क्या, ये क्या, तुम राज दरबार में कुत्ते को लेकर आ गए? हाँ महाराज, गुस्सा मत होइएगा, ध्यान से सुनिए। ये कुत्ता सबका आभारी है। मालिक जितना भी मुसीबत में क्यों न पड़ जाए, वह अपने मालिक को छोड़कर कहीं नहीं जाता है। थोड़ा सा खाने को मिल जाए उसी में खुश हो जाता है, बहुत खुश हो जाता है। और ये है <laughs> मेरा दामाद। दामाद जात को जरा गौर से देखिएगा। आप अपने दामाद को जितना भी अच्छा खिलाओगे, आदर करोगे, उपहार दोगे, लेकिन इनका मन कभी नहीं भरेगा। इसलिए दामाद जात अभारी है। हम्म, अभारी वाले का स्थान काल कोठरी में है। पहरी कहाँ हो? जी महाराज, गोपाल के दामाद को तुरंत काल कोठरी में डाल दिया जाए। जैसी आज्ञा महाराज। लेकिन महाराज, आप कभी ये सोचे हैं, आप, हम और ये सभी किसी न किसी के दामाद हैं, इसलिए महाराज अभारी जात में हम लोग भी आते हैं। अभारी को अगर सजा मिलेगी तो हम सबको सजा मिलना चाहिए। सचमुच गोपाल, तुमसे बहस में कोई नहीं जीत सकता। <laughs> हम्म, ठीक है गोपाल, मैं तुम्हारे दामाद को आजाद किया और साथ में तुम्हें उपहार दिया एक हजार स्वर्ण मुद्राएं। समझे गोपाल? यह लो। जय हो महाराज कृष्णचंद्र की जय हो। जय महाराज कृष्णचंद्र की जय हो।